हेलो स्टूडेंट्स, आज हम ऑर्गेनिक कंपाउंड में अनसेचुरेशन के लिए Baeyer टेस्ट देखेंगे, जो Alkaline KMnO4 के सॉल्यूशन के साथ किया जाता है। Alkaline KMnO4 के वन परसेंटेज सॉल्यूशन के साथ Unsaturation टेस्ट में अनसेचुरेट यानी कि डबल या ट्रिपल बॉन्ड वाले कंपाउंड का ऑक्सीडेशन होके उसमें का डायोल में कन्वर्जन होता है और कई बार मैंगनीज डाइऑक्साइड के ब्राउन प्रेसिपिटेट मिलते हैं। इस टेस्ट में जिस ऑर्गेनिक अननोन कंपाउंड का Unsaturation टेस्ट करना है उसका वाटर, एसीटोन या अल्कोहल में सॉल्यूशन बनाना है। अगर कंपाउंड वाटर इनसॉल्यूबल है तो उसका एसीटोन या अल्कोहल में सॉल्यूशन बनाएंगे। बाद में उसमें ड्रॉप वाइज वन परसेंटेज KMnO4 का सॉल्यूशन कांस्टेंट स्टरिंग करते हुए ऐड करेंगे। तब KMnO4 का पर्पल कलर डिसअपियर होता है और उसके दौरान उस डिसअपियर होने के बाद अगर MnO2 manganese dioxide के ब्राउन प्रेसिपिटेट मिलते हैं या नहीं मिलते, लेकिन कलर डिसअपियर होता है तो उस unknown organic compound unsaturate compound है या इजीली ऑक्सीडेबल ऑक्सीडाइजेबल कंपाउंड है। अगर KMnO4 का सॉल्यूशन ऐड करने से KMnO4 का सॉल्यूशन का डीकलराइजेशन नहीं होता तो सैचुरेट कंपाउंड प्रेजेंट है। इस टेस्ट में minimum four to five drops constant stirring करते हुए ऐड करना है और KMnO4 का सॉल्यूशन ड्रॉप वाइज ऐड करने से रैपिडली डीकलराइजेशन होता है तो अभी ये टेस्ट पॉजिटिव टेस्ट कहलाता है।
Benzoic acid, salicylic acid, cinnamic acid, phthalic acid जैसे एरोमेटिक एसिड जो B S C same one से सिक्स में दिए जाते हैं, उसके लिए Alkaline KMnO4 का टेस्ट देखेंगे। उसके लिए रिक्वायरमेंट है एसीटोन या अल्कोहल, वन परसेंटेज KMnO4 का सॉल्यूशन। सबसे पहले बेंजोइक एसिड को टेस्ट ट्यूब में लेंगे और उसमें अल्कोहल या एसीटोन ऐड करके बेंजोइक एसिड को डिजोल्व करेंगे।
उसमें drop wise one percent K M N O four का सॉल्यूशन कांस्टेंट स्टरिंग करते हुए ऐड करेंगे।
यहाँ KMnO4 का पर्पल कलर डिसअपियर नहीं होता। अब दूसरा कंपाउंड सैलिसिलिक एसिड लेंगे, उसको अल्कोहल में डिजोल्व करेंगे। वाटर इनसॉल्यूबल एसिड होने की वजह से उसको एसीटोन या अल्कोहल में डिजोल्व करेंगे। यह हमने अल्कोहल में डिजोल्व किया है। उसमें drop wise one percent KMnO4 का सॉल्यूशन ऐड करेंगे। KMnO4 का सॉल्यूशन ऐड करने से तुरंत KMnO4 का पर्पल कलर डिसअपियर होता है, यानी कि सैलिसिलिक एसिड KMnO4 के साथ पॉजिटिव टेस्ट देता है और उसमें मैंगनीज डाइऑक्साइड के ब्राउन प्रेसिपिटेट नहीं मिलते। अब टेस्ट ट्यूब में सिनामिक एसिड लेंगे, उसको अल्कोहल में डिजोल्व करेंगे। सिनामिक एसिड को अल्कोहल में डिजोल्व करने के बाद उसमें drop wise one percentage KMnO4 का सॉल्यूशन ऐड करेंगे। KMnO4 का ड्रॉप ऐड करने से तुरंत KMnO4 के सॉल्यूशन का पर्पल कलर डिसअपियर होता है और ज़्यादा KMnO4 का सॉल्यूशन ऐड करने से सॉल्यूशन ब्राउन कलर का होता है, यानी कि सिनामिक एसिड KMnO4 के साथ पॉजिटिव टेस्ट देता है और वो अनसेचुरेट कंपाउंड है। अब थैलिक एसिड को टेस्ट ट्यूब में ऐड करेंगे और अल्कोहल में उसको डिजोल्व करेंगे। अल्कोहल में डिजोल्व करने के बाद उसमें one, one percent KMnO4 का सॉल्यूशन
ऐड करने से पर्पल कलर डिसअपियर नहीं होता, मतलब कि phthalic acid alkaline KMnO4 के साथ नेगेटिव टेस्ट देता है।